बच्चों कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज हम लोग केमिस्ट्री पढ़ने जा रहे हैं, पार्ट टू की केमिस्ट्री, चैप्टर नंबर सेवन है Organic Chemistry का। तो हम लोग डायरेक्ट चैप्टर नंबर सेवन से इसलिए स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि आपका जो पेपर का मेजर पोर्शन है वो चैप्टर नंबर सेवन से ही आता है। जो आपकी जो केमिस्ट्री है पार्ट टू की, तो सॉरी चैप्टर नंबर सेवन से नहीं, Organic Chemistry से आता है। जो चैप्टर नंबर सेवन है वहीं से आपकी Organic Chemistry ही स्टार्ट होती है। बेसिकली आपने जो पार्ट वन और पार्ट टू में तीन मेन ब्रांचेज ऑफ केमिस्ट्री पढ़ी हैं वो आपकी हैं जी फिज़िकल, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। ये आपने तीन ब्रांचेज जो आपने मेन पढ़ी हैं वो ये हैं। इसमें जो हमारे पास फिज़िकल की ब्रांच है फिज़िकल केमिस्ट्री में, उसमें आपने आपने पार्ट वन में भी लॉज पढ़े और उनकी एप्लीकेशन वगैरह पढ़ी हैं और फिज़िकल फिनोमिना भी आप लोगों ने काफ़ी पढ़े हुए हैं। तो फिज़िकल केमिस्ट्री वहाँ पे आ जाती। Inorganic Chemistry आपने पार्ट टू में बड़ी डिटेल में पढ़नी है, जिसमें आपके पास पीरियोडिक टेबल है और पीरियोडिक टेबल के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करना Inorganic Chemistry में आता है। Organic Chemistry हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की स्टडी को ही Organic Chemistry कहते हैं। आज हम इसको डिटेल में भी पढ़ेंगे थोड़ा बहुत कि ये स्टार्ट कहाँ से हुई है। तो फ्रेडरिक जो वोलर था हमारे पास, उसने इसकी इब्तिदा की Organic Chemistry की। बेसिकली पहले जो साइंटिस्ट का मानना था उनका मानना कुछ डिफरेंट था, लेकिन बाद में सारा कॉन्सेप्ट चेंज हो गया। अगर हम लोग अगर हम लोग 200 साल जो पहले के कॉन्सेप्ट को देखा जाए या उससे भी पहले की बात करें तो उस टाइम जो क्लासिफिकेशन ऑफ कंपाउंड्स थी वो कुछ इस तरह से थी। जो क्लासिफिकेशन ऑफ कंपाउंड्स थी वो ओरिजिन बेसिस पे थी। वो किस पे थी? ओरिजिन बेसिस पे। ओरिजिन आपके पास दो तरह के होते हैं, एक लिविंग सोर्स होता है, एक नॉन लिविंग होता है। ठीक है, जो भी चीज़ आपकी लिविंग थिंग से निकलती थी या कोई भी कंपाउंड जो लिविंग थिंग से निकल रहा है उसको वो कहते थे जी ये ऑर्गेनिक है। जो कंपाउंड आपका नॉन लिविंग थिंग से निकला है उसको ये कहते हैं जी इनऑर्गेनिक कंपाउंड है। जो नॉन लिविंग से निकल रहा है उसको इनऑर्गेनिक कहते हैं, जो लिविंग है उसे ऑर्गेनिक कहते हैं। ऐसा क्यों था? पहले को जो जितने भी साइंटिस्ट थे, चलें आपको नेक्स्ट वाइटल फोर्स थ्योरी का भी जिक्र करते हैं। फिलहाल जो ओरिजिन बेसिस पे जो कंपाउंड्स की क्लासिफिकेशन की जाती थी 200 साल पहले की ये बात है। जो लिविंग थिंग्स होती थी, जो लिविंग थिंग्स होती थी उसमें से जो कुछ भी निकलता था उसको ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते थे, जो भी कंपाउंड निकलता था। और नॉन लिविंग थिंग से जो भी कंपाउंड निकलता था उसे इनऑर्गेनिक कंपाउंड कहते थे। अच्छा, ये ना with the passage of time एक कंसेप्ट बनता गया। जो पुराने साइंटिस्ट थे, काफ़ी साइंटिस्ट ने इस पे वर्क किया, बड़ा इसको मतलब रिजेक्ट करने की कोशिश की है। मतलब पहले जो साइंटिस्ट थे वो काम करते थे इस चीज़ पे, वो चाहते थे कि जो हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड है ना वो इनऑर्गेनिक से प्रिपेयर हो जाए। उन्होंने प्रिपेयर करने की बहुत कोशिश की लेकिन उनसे नहीं हुआ। फिर आहिस्ता आहिस्ता एक कंसेप्ट डेवलप हो गया।
एक कंसेप्ट डेवलप हो गया, जिस कंसेप्ट का आ, मतलब ये था कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उनको हम सिर्फ और सिर्फ लिविंग थिंग से प्रिपेयर कर सकते हैं। Organic compounds only prepared from living things. इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो सिर्फ और सिर्फ लिविंग थिंग से निकल सकते हैं, नॉन लिविंग से नहीं आ सकते। With the passage of time ये हुआ कि यही जो हमारे पास कंसेप्ट है वो थ्योरी में चेंज हो गया। उस थ्योरी को हम लोग वाइटल फोर्स थ्योरी कहते हैं। ये जो कंसेप्ट था वो एक थ्योरी में चेंज हो गया जिसको कहते हैं वाइटल फोर्स थ्योरी। बेसिकली जो वाइटल फोर्स थ्योरी थी उसका मतलब ये था कि जो वाइटल है, वाइटल मीन्स होता है यूनिक, वाइटल मीन्स होता है इंपॉर्टेंट। वो कहते थे कि आप देखें कोई भी जो नेचुरल फोर्स है, कोई भी जो नेचुरल फोर्स है मतलब गॉड क्रिएटेड है या कुछ भी कोई नेचुरल प्रोसेस है, वो हम लोग अब परिंदा खुद तो ही ना बना सकते। तो वो उनका ये मानना था कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं उनके अंदर कह लें कि गॉड क्रिएटेड एक ऐसी फोर्स है, एक इतनी इंपॉर्टेंट फोर्स है जिसको हम लोग खुद क्रिएट नहीं कर सकते। उनका ये मानना था कि ये एक ऐसी इंपॉर्टेंट फोर्स है जिसको हम लोग खुद तैयार नहीं कर सकते, या कोई ऐसा बॉन्ड है, इस तरह की फोर्स है जिस जो सिर्फ गॉड क्रिएटेड है, हम उसको खुद तैयार नहीं कर सकते। ये उनका बिलीव बन गया था, जिसके बाद साइंटिस्ट ने जिसके बाद साइंटिस्ट ने सोचना बंद कर दिया, इस पर काम करना बंद कर दिया, क्योंकि ये एक थ्योरी बन गई थी जिसको वाइटल फोर्स थ्योरी कहते हैं कि सिर्फ गॉड क्रिएटेड थ्योरी है। किसी साइंटिस्ट ने इस पर वर्क करना, कोई भी साइंटिस्ट ऐसा नहीं था कि जो इस पर काम कर रहा था, क्योंकि बहुत से साइंटिस्ट इस पर काम कर चुके थे और अपने आर्टिकल वगैरह लिख चुके थे कि ये एक थ्योरी बना दी गई। थ्योरी बनती तब है जब कह लें कि कोई चीज़ पॉसिबल ना हो या पॉसिबल हो भी जाए तो उसकी एक थ्योरी बन जाती है कि ये काम ऐसे है तो ऐसे ही रहना है। अब उस टाइम जो साइंटिस्ट थे उन्होंने इस पे काम करना छोड़ दिया था कि इनऑर्गेनिक से ऑर्गेनिक कंपाउंड तैयार करना, या सॉरी नॉन लिविंग थिंग से ऑर्गेनिक कंपाउंड तैयार करना। तो साइंटिस्ट ने इस पे वर्क छोड़ दिया था। तो जो Friedrich Wohler था, जो Friedrich Wohler था जिसने आप कह लें कि जिसने हमारे पास एक इनऑर्गेनिक कंपाउंड से ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रिपेयर किया, Friedrich Wohler जिसने इनऑर्गेनिक कंपाउंड से एक ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रिपेयर किया। बेसिकली जो हमारे पास Friedrich Wohler था वो अपना एक्सपेरिमेंट या इस थ्योरी को रिजेक्ट करने के लिए नहीं कर रहा था, वो इस थ्योरी को रिजेक्ट नहीं कर रहा था। इस थ्योरी पे काम मतलब जो इस थ्योरी को मान लिया गया था कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। ये बेसिकली जो प्रिपरेशन कर रहा था वो अमोनियम सायानेट की प्रिपरेशन कर रहा था, वो अमोनियम सायानेट की प्रिपरेशन कर रहा था। एक्सपेरिमेंट के दौरान हुआ कुछ इस तरह से कि जो अमोनियम सायानेट प्रिपेयर हुआ वो अनस्टेबल होके यूरिया में चेंज हो गया। नेक्स्ट हम इसका कंप्लीट मैकेनिज्म भी पढ़ेंगे। जो अमोनियम सायानेट है हमारे पास वो किस में चेंज हो गया, अनस्टेबल था वो यूरिया में चेंज हो गया।
अब कहा यह जाता था कि जो हमारे पास जितने भी इनऑर्गेनिक कंपाउंड है या नॉन लिविंग थिंग है, नॉन लिविंग थिंग से हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड प्रिपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि उनमें एक वाइटल फोर्स पाई जाती है, एक यूनिक फोर्स पाई जाती है जो सिर्फ नेचुरली है। तो इस तरह से हुआ क्या कि अमोनियम साइनेट की तैयारी के दौरान हमारे पास यूरिया की फॉर्मेशन हो गई। इट मीन्स जो हमारे पास वाइटल फोर्स थ्योरी थी, जो हमारे पास वाइटल फोर्स थ्योरी थी वो रिजेक्ट हो गई, और इसको रिजेक्ट Friedrich Wohler ने ही किया। और Friedrich Wohler जो था उसका मकसद तो कोई नहीं था कि मैं इस थ्योरी को रिजेक्ट करूं। ये कह लें कि एक्सीडेंटली इस तरह से हुआ है कि जो हमारे पास अमोनियम सायानेट है वो अनस्टेबल था, अनस्टेबल होके वो किस में कन्वर्ट हो गया, ऑर्गेनिक कंपाउंड, उसमें यूरिया प्रिपेयर हो गया। आगे हम लोग इसका मैकेनिज्म पढ़ेंगे, क्या उसने इस्तेमाल किया, सारा कुछ अभी पढ़ेंगे। जो Friedrich Wohler था, मैंने पीछे भी बात की है, उसका बिल्कुल ये पर्पस नहीं था कि मैं वाइटल फोर्स थ्योरी को रिजेक्ट कर रहा हूँ। एक्सीडेंटली कुछ इस तरह से हुआ, वो बेसिकली जो अमोनियम साइनाइड था उसको प्रिपेयर करने वाला था। किसको प्रिपेयर कर रहा था? अमोनियम साइनाइड। वो अमोनियम साइनाइड की प्रिपरेशन कर रहा था। उसने क्या किया, उसने लेड साइनाइड लिया, अमोनिया लिया और वाटर लिया। इन तीन चीज़ों को उसने मिला के बेसिकली अमोनियम साइनाइड की तैयारी करनी थी, अमोनियम साइनाइड की। लेकिन रिएक्शन कुछ इस तरह से हुआ, जैसे ही अमोनियम साइनाइड प्रिपेयर हुआ, जैसे ही अमोनियम साइनाइड प्रिपेयर हुआ, वो अमोनिया और सायानिक एसिड में कन्वर्ट हो गया। वो अमोनिया और सायानिक एसिड में कन्वर्ट हो गया। अब सायानिक एसिड और अमोनिया फिर से आपस में रिएक्ट करके यूरिया में चेंज हो गए। किस में चेंज हो गए? यूरिया में चेंज हो गए। बेसिकली जो यूरिया है वो हमारे पास ऑर्गेनिक कंपाउंड है और ये कह लें कि मैमल्स या एनिमल्स के जो यूराइन में पाया जाता है और ये बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र भी है। बेसिकली मैंने जो पीछे आपका रिएक्शन है उनमें जितने भी कंपाउंड्स इस्तेमाल हो रहे हैं, मैंने उनकी आयोनाइज फॉर्म भी लिखी है, उनका Structure भी बनाया है ताकि जो इस रिएक्शन का मैकेनिज्म है वो आपको अच्छे से समझ आ जाए कि Friedrich Wohler कर क्या रहा था, ठीक है, किस तरह से जो हमारे पास यूरिया वो प्रिपेयर हो गया। मैंने यहाँ पे वाटर, उसका Structure बनाया और उसकी आयोनाइज फॉर्म बनाई है कि वाटर जो है वो H पॉजिटिव और OH नेगेटिव में चेंज हो गया, plus one charge minus one charge. उसके अलावा मैंने लिखा है इधर सियानो ग्रुप CNO, इस पर बेसिकली नेगेटिव चार्ज होता है, इसका Structure मैंने बनाया है। कार्बन बेसिकली जो है ना चार बांड बनाती है, कार्बन चार बांड बनाती है, चार के चार बांड पूरे हैं इसलिए कार्बन न्यूट्रल है। ऑक्सीजन दो बांड बनाती है, ऑक्सीजन भी न्यूट्रल है, लेकिन N पे नेगेटिव वन चार्ज है, N पे नेगेटिव वन चार्ज है, वो कैसे है? क्योंकि नाइट्रोजन बनाती है तीन बॉन्ड, लेकिन अभी तक एक बॉन्ड बिल्कुल फ्री है इसलिए इस पर नेगेटिव वन चार्ज है। तो CNO जो हमारे पास सियानो ग्रुप है उस पर बेसिकली नेगेटिव चार्ज है।
उसके बाद जो उसने लेड साइनेट लिया, उसने लेड साइनेट लिया, ये मेरे पास है लेड साइनेट, जो वोलर था उसने अपने रिएक्शन में लेड साइनेट इस्तेमाल किया हुआ है। तो लेड की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है प्लस टू होती है, ये अपने इलेक्ट्रॉन लूज करने की सलाहियत रखता है। अब सी एन ओ नेगेटिव और सी एन ओ नेगेटिव मैंने इनको बैलेंस किया हुआ है। इस पर जो लेड है इस पर प्लस टू चार्ज होता है, इस पर नेगेटिव वन है और इस पर भी नेगेटिव वन है, दोनों ने इसको बैलेंस किया हुआ है। जो लेड साइनेट बना है इसकी आयोनाइज फॉर्म मैंने लिख दी है, आपको मैकेनिज्म में काम आएगी ये दोनों। उसके बाद आ जाता है लेड हाइड्रोक्साइड, जो आपके रिएक्शन के अंदर यूज़ होगा। लेड हाइड्रोक्साइड मतलब प्रोडक्ट बनेगी या फिर अनस्टेबल होगा। Lead hydroxide, lead hydroxide basically भी सेम है जैसे लेड साइनेट है, सेम वही ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। ये प्रोडक्ट बनेगी, उसके बाद अनस्टेबल, जो भी आपका प्रोसीजर होगा मैकेनिज्म में पढ़ेंगे। इसकी मैंने आयोनाइज फॉर्म भी आपको लिख दी है। उसके बाद हमारे पास एक प्रोडक्ट बनेगी साइनिक एसिड, जो अमोनिया के साथ रिएक्ट करेगा। चलिए वो आगे पढ़ते हैं। तो इसका भी मैंने Structure बना दिया आपको, ये इसका Structure है, कार्बन की वैलेंसी पूरी है, ऑक्सीजन की वैलेंसी भी पूरी है, उसके बाद नाइट्रोजन की वैलेंसी भी पूरी है, सारे न्यूट्रल है। आयोनाइज फॉर्म मैंने इसकी लिख दी है, जब एच पॉजिटिव निकलेगा सी एन ओ नेगेटिव बनेगा, प्लस वन और माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई। उसके बाद मैंने ये यूरिया का Structure भी लिख दिया है, अच्छा एक फर्टिलाइज़र है और यूराइन ऑफ मैमल्स में ये पाया जाता है। ये हमारे पास यूरिया है जो लास्ट में हमारी प्रोडक्ट है, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड एक्सीडेंटली बन गया। अब अगर इसके मैकेनिज्म की बात करें, अब हमारे पास जो रिएक्शन में जो हमारे पास कंपाउंड वगैरह यूज़ हो रहे हैं वो मेरे पास है जी लेड साइनेट, ठीक है। उसके बाद अमोनिया है, उसके पास वाटर है, तो इन तीनों का आपस में रिएक्शन हुआ है। जो इसका फर्स्ट स्टेप है, आपको समझाने के लिए मैंने स्टेप वाइज लिखा है। जो इसका फर्स्ट स्टेप है उसमें हुआ ये है कि जो हमारे पास अमोनिया है, अमोनिया के बेसिकली दो मॉलिक्यूल यूज़ होने हैं, लेकिन इधर सिर्फ समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ, मैं नीचे दो यूज़ किए हुए हैं। यही प्रोसेस जो आपका स्टेप वन है, ये दो बार आपने इसको करना है। जो हमारे पास अमोनिया है, ये हमारे पास अमोनिया है, ये हमारे पास है जी वाटर। अमोनिया के ऊपर एक लोन पेयर होता है और आपको पता है ऑक्सीजन जो हमारे पास है, ये जो ऑक्सीजन है ये हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है हाइड्रोजन पे जो इसके साइडों पे लगे होते हैं। अमोनिया में से जो लोन पेयर है वो कहाँ पे अटैक करेगा, एच पॉजिटिव पे, ठीक है, किसी एक एच पॉजिटिव पे अटैक करेगा जो ऑक्सीजन के साथ अटैच है। तो होगा क्या कि जो एन एच थ्री है वो basically N H four positive में चेंज हो जाएगा। किस में चेंज हो जाएगा, एन एच फोर पॉजिटिव में। अब इस पे पॉजिटिव चार्ज क्यों आ गया, क्योंकि अमोनिया ने जो अपना लोन पेयर था वो एच को दिया है, ठीक है, इसलिए ओवरऑल मॉलिक्यूल पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक है। इस पे जब पॉजिटिव चार्ज आ गया और हमारे पास एक एच जो था, एक एच था वो अमोनिया के साथ अटैच हो गया, वाटर के वाटर से एक एच अमोनिया के साथ अटैच हो गया, वो अमोनियम आयन बन गया, और जो पीछे रह गया वो ओ एच नेगेटिव रह गया। ये दो हमारे पास आयंस की फॉर्म में रह गए। अब बेसिकली जो हमने ये जो रिएक्शन है, हमने दो मॉलिक्यूल लेने हैं अमोनिया के, दो ही वाटर के लेने हैं, बेसिकली पहले तो हमने सिर्फ एक अमोनिया लिया, मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए बेसिकली हमने दो बार इस रिएक्शन को करना है। और आप खुद सोचें, पहले हमें अगर हम दो बार इस रिएक्शन को करेंगे हमारे पास दो एन एच फोर पॉजिटिव आ जाएंगे और दो ओ एच नेगेटिव आ जाएंगे। इसको आप कॉपी पे करके देखें, हमारे पास दो एन एच पॉजिटिव आएंगे और दो हमारे पास क्या आएंगे, ओ एच नेगेटिव। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, सबसे पहले जो अमोनिया है और वाटर है आपस में रिएक्ट करेंगे, अमोनिया और वाटर आपस में रिएक्ट करेंगे। वाटर में से जो H पॉजिटिव है अमोनिया, उसको लोन पेयर का उस पर अटैक होगा और H पॉजिटिव को अपने साथ ले जाएगा और वो एन एच फोर पॉजिटिव में चेंज हो जाएगा। वाटर का एक H गया, उसके पास क्या रह गया, ओ एच नेगेटिव। अब दो बार इस रिएक्शन को करेंगे तो, तो दो हमारे पास एन एच पॉजिटिव आएंगे अमोनियम आयन और दो ही हमारे पास ओ एच नेगेटिव आएंगे। स्टेप टू पे आ जाएं। स्टेप टू में क्या होना है, जो हमारे पास लेड साइनाइड था, लेड साइनाइड मैंने आपको उसकी आयोनाइज फॉर्म बताई थी। लेड की प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, सी एन की माइनस वन होती है, दो बार है, ठीक है, सी एन ओ की जो है माइनस वन होती है, ये दो बार है, इसलिए प्लस टू की ऑक्सीडेशन स्टेट को ये बैलेंस कर रहा है। अब हमारे पास जो लेड है इसकी आयोनाइज फॉर्म मैंने लिख दी है, ये दोबारा फिर लिखी हुई है। अब अगर देखा जाए रिएक्शन के अंदर क्या क्या चीज़ें प्रेजेंट है जो आयोनाइज फॉर्म में है, एक तो पीछे हमारे पास दो थे एन एच फोर पॉजिटिव और दो ओ एच नेगेटिव थे, हाइड्रोक्सिल आयन जो थे दो ये थे आपके पास जो वाटर से निकले थे, और वाटर के दो हाइड्रोजन अमोनिया ले गया था, तो फिर क्या बना, दो एन एच फोर पॉजिटिव बन गया आपके पास, टू एन एच फोर पॉजिटिव, ठीक है। और यहाँ पे देखें जो हमारे पास लेड सायानेट है उसके उसमें से पी बी प्लस टू एक है हमारे पास, और उसके पास हमारे पास है सी एन ओ नेगेटिव है, दो हैं, ये सी एन ओ नेगेटिव हमारे पास कितने हैं, दो हैं। अब हमारे पास पी बी प्लस टू एक है और हमारे पास ये सारे आपने काउंट कर लें, ये जो हमारे पास आयन आयोनाइज की फॉर्म में है ना। अब पी बी जो हमारे पास प्लस टू है वो जो वाटर में जो हमारे पास दो ओ एच नेगेटिव थे उनके साथ कंबाइन हो जाएगा, ये क्या बना देगा, लेड हाइड्रोक्साइड। क्या बना देगा, lead hydroxide. Plus two oxidation state और माइनस टू न्यूट्रल हो गए, क्या बना दिया, लेड हाइड्रोक्साइड। दूसरे नंबर पे हमारे पास क्या है, अमोनियम आयन, दो थे, एन एच थ्री एक बार रिएक्ट हुआ, एक एन एच फोर पॉजिटिव बना, दूसरी बार फिर हुआ, फिर दूसरा एन एच फोर पॉजिटिव बना। ये क्या करेगा, बेसिकली जो Friedrich Wohler था वो अमोनियम साइनाइड की प्रिपरेशन कर रहा था, तो ये साइनाइड के साथ मिलके क्या बना देंगे, अमोनियम सायानेट। क्या बना देंगे, अमोनियम साइनाइड। दो अमोनियम आयन है और दो साइनाइड आयन है, तो ये दोनों मिलके two N H four C N O बना देंगे। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, ये दोनों आपस में मिले, ये हमारे पास क्या बन गया, लेड हाइड्रोक्साइड। ये मैंने जो येलो से मेंशन किया हुआ है, ये दोनों आपस में मिले और हमारे पास क्या बन गया, अमोनियम सायानेट। ये दोनों मिले तो क्या बना, लेड हाइड्रोक्साइड। ये आगे मैंने प्रोडक्ट में लिख दिए हैं।
अब हुआ कुछ इस तरह से कि जो हमारे पास था अमोनियम साइनेट वो अनस्टेबल था। वो क्या था? अनस्टेबल। मैंने इसकी आयोनाइज फॉर्म लिख दी है। वो दोबारा से किस में चेंज हो गया? अमोनिया में और सायनिक एसिड में, मतलब सॉरी वो डीकम्पोज हो गया। वो क्या हो गया? डीकम्पोज हो गया, अनस्टेबल था, वो अमोनिया में चेंज हो गया और सायनिक एसिड में चेंज हो गया। अब ये प्रोसेस कैसे हुआ, ये मैंने इसको इसको मैकेनिज्म में मेंशन किया हुआ है। इसका मैकेनिज्म क्या है कि हमारे पास बेसिकली अगर एन एच फोर सेपरेट किया जाए, एन एच फोर की जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो प्लस वन होती है, सी एन ओ की नेगेटिव वन होती है। मैंने इसकी आयोनाइज फॉर्म लिख दी। अगर यहाँ पे एच जो है हमारे पास, ये एन एच फोर पॉजिटिव का मैंने इधर Structure बना दी है, ये देखें, ये लिख ही नहीं रहा। बेसिकली जो मेरा एन एच फोर पॉजिटिव है ये मेरे पास आ गया इसका Structure. अब हमारे पास जो एक हाइड्रोजन है, अगर अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ से कह लें कि अमोनिया को दे दे या नाइट सॉरी नाइट्रोजन को दे दे, तो वो अमोनिया की फॉर्मेशन हो जाएगी, मतलब कंपाउंड न्यूट्रल हो जाएगा। अगर हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन छोड़ के, यहाँ पे मैंने ये बताया हुआ है कि ये जो अमोनिया की फॉर्मेशन हुई है, ये जो मेरे पास अमोनिया की ये वाली फॉर्मेशन हुई है, ये कैसे हुई है कि यहाँ से एन एच फोर से एक जो हाइड्रोजन है वो यहाँ से निकल के जो सी एन सी एन ओ था हमारे पास नेगेटिव, उस पर जाके एच पॉजिटिव लगा। किस पे लगा? एन के ऊपर। एन नेगेटिव के ऊपर जब वो जाके अटैच हुआ तो हमारे पास बेसिकली क्या बना है, वो बन गया एच सी एन ओ, जिसको आप लोग कहते हैं सायनिक एसिड। क्या बना? सायनिक एसिड। और एन एच फोर जो पॉजिटिव था, एन एच फोर जो पॉजिटिव था उसमें से एक एच पॉजिटिव जो निकल गया था, वो जब निकल गया अपने इलेक्ट्रॉन दे के, तो अमोनिया की फॉर्मेशन हुई। और अमोनिया किसमें है? न्यूट्रल फॉर्म में। और एच पॉजिटिव ने क्या किया, उसने सी एन ओ के साथ, C N O, C N O पे नेगेटिव चार्ज होता है, दोनों आपस में मिले, दोनों आपस में मिले, क्या बना? Cyanic acid, cyanic acid. पीछे हमारे पास जो फॉर्मेशन हुई थी वो अमोनिया की हुई थी और उसके साथ किसकी हुई थी? सायनिक एसिड। ये सायनिक एसिड का मैंने Structure पहले भी आपको दिया था बना के, अभी मैंने दोबारा इसको बना दिया है। अब बेसिकली हुआ क्या, क्योंकि आपके पास ये जो कार्बन है, सॉरी ये वाला जो कार्बन है, इस कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है। क्यों पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है? क्योंकि इसके साथ जो ऑक्सीजन अटैच है उस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, वो इससे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। सेम नाइट्रोजन भी इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ गया। कार्बन के ऊपर क्या चार्ज आ गया? पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ गया। इस पार्शियल पॉजिटिव की वजह से हुआ क्या, जो नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर था इलेक्ट्रॉन्स का, उसने इस पर अटैक कर दिया। जैसे ही उसने इस पर अटैक किया, जो कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान में बॉन्ड था, कार्बन कितने बॉन्ड बनाती है? चार। अब एक लोन पेयर आ गया, ये भी बॉन्ड बन गया, तो पाँच हो गए। तो फिर जो नाइट्रोजन और कार्बन के दरमियान बॉन्ड था, ये मैंने ये ब्लू से कलर के साथ इसको मेंशन किया हो कि यहाँ से बॉन्ड टूट गया, नाइट्रोजन की तरफ चला गया। किधर गया? नाइट्रोजन की तरफ से।
अच्छा जी, ये बॉन्ड टूटा, ये नाइट्रोजन की तरफ चला गया। अब ज़रा चेक करें जो हमारे पास प्रोडक्ट बन रही है, ये मैंने नेक्स्ट इसको मेंशन किया हुआ है, सारी को इकट्ठे कर दिया है। एक मिनट मैं पेंसिल यूज़ कर लूँ। हमारे पास इनके दरमियान में जो बॉन्ड बन गया है नाइट्रोजन और कार्बन के दरमियान, ये वाला बॉन्ड बन गया। अब जो मेरे पास नाइट्रोजन है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ गया, क्योंकि नाइट्रोजन बनाती है तीन बॉन्ड, नाइट्रोजन बनाती है तीन बॉन्ड, इधर कितने बन गए, चार, तो उसमें से एक एच पॉजिटिव निकल जाएगा, ताकि हमारे पास एक एच पॉजिटिव निकल गया तो हमारे पास जो उसके बॉन्ड है जो कार्बन के साथ है वो स्टेबल हो जाए। अब जैसे ही वहाँ से एच पॉजिटिव निकला, जो बॉन्ड टूटा था नाइट्रोजन का, ये वाला जो बॉन्ड टूटा था, ये इधर जो नाइट्रोजन का ये बॉन्ड टूटा था और दूसरी साइड पे इलेक्ट्रॉन चले गए, कार्बन पे फुल पॉजिटिव चार्ज आ गया, जिसकी वजह से लोन पेयर और नाइट्रोजन और कार्बन के दरमियान में जो बॉन्ड था वो क्रिएट हो गया। अब ये जो बॉन्ड टूटा था हमारे पास, इसमें क्या हुआ कि ये जो कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान में बॉन्ड था, नाइट्रोजन पे क्या चार्ज आ गया, नेगेटिव, और ये जो H positive N H four से निकला, ये किस पे जाके अटैक कर गया, एन नेगेटिव पे। किस पे अटैक कर गया, एन नेगेटिव पे। तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बन गई, यहाँ से हमारे पास जो H पॉजिटिव था ये किधर गया, एन एच फोर पॉजिटिव हो गया था कार्बन के साथ बॉन्ड बन के, ये H पॉजिटिव उस एन नेगेटिव की तरफ चला गया, जहाँ से ये कार्बन और नाइट्रोजन के दरमियान जो बॉन्ड टूटा था, कार्बन पे फुल पॉजिटिव चार्ज आ गया, जिसकी वजह से लोन पेयर इजीली ऐड हो गए और एक बॉन्ड टूट गया था वो एन नेगेटिव बन गया था। जो एन नेगेटिव बना है उसके साथ ये एन एच पॉजिटिव जाके अटैच हो गया, तो इस साइड पे हमारे पास क्या बन गया, एन एच टू बन गया। ये न्यूट्रल हो गया ना, नाइट्रोजन के तीन बॉन्ड हो गए। और यहाँ पे पहले तीन थे, एक एच था, एक एच था, वो एच पॉजिटिव फॉर्म में निकल गया और एन पे पॉजिटिव चार्ज था, अपने इलेक्ट्रॉन किसको दे गया, एन को। इसका मतलब है हमारे पास क्या होगा, जो पॉजिटिव चार्ज है ये वाला, ये भी खत्म हो गया, ये पॉजिटिव चार्ज हमारे पास खत्म हो गया ना, और ओवरऑल जो हमारे पास कंपाउंड है वो न्यूट्रल हो गया, क्योंकि यहाँ से एक एच पॉजिटिव निकल गया, एन एच टू बन गया और अपने इलेक्ट्रॉन दे गया, एन पे चार्ज था पॉजिटिव, एन पे क्या चार्ज था, पॉजिटिव, हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन दे गया, वो भी न्यूट्रल हो गया। इस तरह से हमारे पास यूरिया की फॉर्मेशन हो गई। अगर आपको लेक्चर की ना समझ आए, आप इसको काइंडली एक बार रिपीट कर लेना, इसको कॉपी पे हल करो साथ साथ, फिर आपको इसकी समझ आनी है। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।